हम चबाते हैं हम ओपर से नीचे तक मिलके पसलों को खा जाते हैं फसल तो बहुत अच्छी दिख रही है सोनों की मा भागवान करें सब सही रहे और आमदनी अच्छी हो देखना इस साल हम एक नई गाड़ी जरूर खरी देंगे और तुम्हारा सोने का हार भी हाँ अगले हफते आ रहा हूँ तुम दोनों को माई के से लेने क्या बात है विरू इतने उदास क्यों हो फसल कैसी हुई इस बार सब खत्म हो गया लखन क्यों क्या हुआ कीडों ने इस बार भी सारी फसल नश्ट कर दी ए भगवान फिर से दवाई ठीक ठीक डाली थी ना बिल्कुल इतना खर्चा करके चबाने वाले और फसल खाने वाले दोनों कीडों के लिए दो अलग-अलग दवाईयां लगाई मेहनत, पैसा, सब वेकार विरू, मेरी मानों तो तुम बायर कंपनी वालों से बात करो वो जरूर तुम्हें सही सला देंगे बायर कंपनी? हाँ, क्रिशी शेत्र में बायर कंपनी सबसे विश्वस्निय नाम है तुम्हें एक बार उन्हें फोन तो करो वो जरूर तुम्हें सही दिशा दिखाएंगे हलो, बायर कंपनी? नमस्ते, मैं हूँ विश्वास, बायर कंपनी से आईए, आईए बैठिये फोन पर तो बताया ही था पिछले साल की तरह फसल खराब ना हो इसलिए इस बार फसल की शुरुवाती अवस्था में दुगना खर्चा करके चबाने वाले और फसल खाने वाले दोनों कीडों के लिए दो अलग-अलग दवाईयां लगाईं पर इतनी जल्दी उनमें दवाई से प्रती रक्षा की क्षमता बढ़ जाती है कि मैं समझ सकता हूँ फीरो जी आपको कितनी परेशानी हुई होगी पर अगर मैं आपको ये कहूँ कि मेरे पास एक ऐसी चबतकारी दवाई है जिससे फसल की शुरुवाती अवस्ता में इन फसल खाने वाले कीडों से बार-बार दो अलग दवाईयों से आपको एक साथ चुटकारव मिल जाएगा तो क्या आप उस दवाई के बारे में जानना चाहेंगे? एक ही दवाई से एक साथ चबाने वाले कीडों से चुटकारा और वो भी लंबे समय तक असरदार विश्वास जी, मैंने तो आज तक ना ऐसा कुछ सुना है और ना देखा है ये बायर का एक चमतकारी आविशकार है जो कीडों को लखवा मार देता है इसे एक बार लगाते ही तुरंत असर होना शुरू हो जाता है जाने की बार बार छड़काव करने की जरुवत ही नहीं होगी क्या बात कर रहे हैं? और क्योंकि एक कम मात्रा में लंबे समय तक ज़्यादा असरदार होती है तो परागन क्रिया में भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता एक ही दवाई में इतना असर जी हाँ और इसकी विशिष्ट कारेक्शमता इन कीडों में कोई प्रती रक्षा बनने ही नहीं देती विश्वास जी ये दवाई है कि जादू की छड़ी जादू की छड़ी भी बोल सकते हैं खेतों का रक्षक और किसानों का भरोसे मन साथी भी बोल सकते हैं तो क्या आप इसे अपनाना चाहेंगे? मरने वाले के सामने आप अमरित पकड़ कर पूछ रहे हैं कि उसे जिन्दगी चाहिए की नहीं? मेरे पास है आपकी सारी समस्याओं का हल आपकी फसलों के लिए एक्सपर्ट सुरक्षा पांच रनों की खूबियों वाला बताईए तो सही ये है क्या? इसका नाम क्या है? बायर कंपनी के इस चमतकारी समाधान का नाम है बेल्ट एक्सपर्ट बेल्ट एक्सपर्ट? और मुझे यकीन है आप भी निराज नहीं होंगे हम चबाते हैं हम उपर से नीचे तक मिलके फसलों को खा जाते हैं हम कहां हैं? ये काड है खेतों का ऐसा रक्षक इतना खतरनाक हमने पहले कहीं नहीं देखा ये तो हमें मार ही डालेगा वीरु जी फसल कैसी हुई इस बार? विश्वास जी आपके बायर कंपनी के बेल्ट एक्सपर्ट ने तो कमाल ही कर दिया सालों में इतनी अच्छी फसल नहीं हुई है पता नहीं कैसे आपका शुक्रियादा करूँ? अरे नहीं नहीं ये तो हमारा फर्ज है बताइए और क्या कर सकते हैं आपके लिए? विश्वास जी अच्छी फसल के लिए बेल्ट एक्सपर्ट इस्तमाल करने का सही समय कब है? और मात्रा? आप मिर्ची फसल की शुरुवाती अवस्था में 100 मिली प्रतियेकर की मात्रा में बेल्ट एक्सपर्ट के लगातार दो छड़काव करें दस से बारा दिन के अंतराल में ठीक है, बेल्ट एक्सपर्ट ने मेरी मिर्ची की फसल को तो बचा लिया लेकिन विश्वास जी, मेरे चावल, बैंगन, चाई, दाल, ककडी और टमाटर की खेती का क्या होगा? क्या बेल्ट एक्सपर्ट उससे भी बचा पाएगा? जरूर, इन खेतों में चबाने वाले और फसल खाने वाले खीडों पर प्रयों का अनुसंधान चल रहा है अब तक उनके काफी सकारात्मक परिणाम आये हैं और इन फसलों पर मन्जूरी पाने के लिए हम भारत सरकार को प्रार्थना पत्र दे रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया विश्वास जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी धन्यवाद बायर का बेल्ट एक्सपर्ट चबाने वाले और फसल खाने वाले कीडों पर करें जबरदस्त असर बायर का बेल्ट एक्सपर्ट आपकी पसलों के लिए एक्सपर्ट सुरक्षा